प्यारे बच्चों नमस्कार, आपका अपना चैनल Defence Tutor में आपका स्वागत है। तो आज हम पढ़ेंगे nda CHEMISTRY के कंप्लीट कोर्स के लेक्चर नंबर 21 को। तो आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, एक नया चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं, laws of chemical combination and gas laws को। इससे पहले हमने दो chapter element mixture compound, physical and chemical changes को पूरा खत्म कर दिया है कंसेप्ट के साथ और कुछ उनके एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को और प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन को, तो आप जो कि आप हमारे प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको बताना चाहते हैं कि आप हमारे चैनल से डिफेंस एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, और शायद यहाँ से तैयारी करने के बाद आपको कोचिंग लेने की जरूरत ना पड़े। तो वीडियो को ज़्यादा न करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे laws of chemical combination and gas laws में हम सबसे पहले laws of chemical combination को ख़त्म करेंगे। किससे ख़त्म करेंगे? Laws of chemical combination को। फिर हम आपको नेक्स्ट लेक्चर से गैसेस लॉ के बारे में आपको बताएंगे। तो देखिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेक्चर को अपने स्टार्ट करते हैं। तो समझिए लेक्चर को अच्छे से पूरा। देखिए बेसिकली नेचर में दो सब्सटेंस, दो टाइप के नेचर को हम पढ़ते हैं। किसी भी सब्सटेंस के दो टाइप के नेचर को पढ़ते हैं, एक उसके क्वांटिटेटिव नेचर को, दूसरे उसके क्वालिटेटिव नेचर को। क्वांटिटेटिव नेचर में हम उसके मास के बारे में पढ़ते हैं, उसके अमाउंट के से रिलेटेड पढ़ते हैं, और क्वांटिटेटिव नेचर में हम उसके नेचर के रिलेटेड पढ़ते हैं, उसके मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट किस तरह वेरिएशन होते हैं, इन सबों से रिलेटेड चीज़ हम पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हम जो पढ़ने वाले हैं chapter law of chemical combination, वो एक क्वांटिटेटिव नेचर का है। क्या है वो? क्वांटिटेटिव नेचर है, वो एक अमाउंट पे डिपेंड है, वो अमाउंट डिपेंडेंट हम लेक्चर को पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ेंगे हम? Laws of chemical combination में किसी भी केमिकल रिएक्शन के अमाउंट से डिपेंडेंट हम चीज़ को पढ़ेंगे। तो वो क्या है? वो एक law of chemical combination, उसमें हम यही पढ़ेंगे, ठीक है। तो जो कि हम स्टार्ट करते हैं अभी। तो देखिए क्वांटिटेटिव स्टडी के बारे में बात करें हम, तो किसी भी केमिकल चेंजेस में, किसी भी केमिकल चेंजेस में किसी भी कंपाउंड को फॉर्म होने के लिए, किसी भी केमिकल चेंज में, या फिर आप समझ सकते हैं किसी भी कंपाउंड को फॉर्म होने के लिए जो एलिमेंट लगते हैं, आपको पता है कंपाउंड को फॉर्म होने के लिए दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट लगते हैं। तो जो भी दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट लगते हैं वो जब कंपाउंड बनते हैं तो वो किसी खास रूल को फॉलो करते हुए अपने कंपाउंड का फॉर्मेशन करते हैं। जब भी कंपाउंड बनेंगे तो वो कुछ खास रूल को ही फॉलो करेंगे तब भी कंपाउंड बनेंगे। तो हम उसी बेसिक रूल्स को, उस बेसिक लॉ को हम यहाँ पढ़ेंगे law of chemical combination में। किसमें पढ़ेंगे? Law of chemical combination में। जैसे कि एग्जांपल समझिए, अगर एच टू ओ की बात करें हम, अगर एच टू ओ की बात करें तो एच टू ओ एक कंपाउंड है, वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बने हुए हैं, ये तो समझ में आता होगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि ये जब भी बनेंगे तो दो हाइड्रोजन के साथ बनेंगे और एक ऑक्सीजन के मिलाकर ही बनेंगे, तभी ये, तभी ये वाटर को कहे जाएंगे। क्या कहेंगे जाएंगे? तभी ये वाटर कहे जाएंगे, ठीक है। जब भी बनेंगे तो हमेशा दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन को मिलकर ही बनेंगे, तो यानी हमेशा कुछ एक बेसिक लॉ को फॉलो करेंगे, बेसिक लॉ को हमेशा गवर्न करेंगे। तो इसी बेसिक लॉ को अभी हम पढ़ने जा रहे हैं law of chemical combination में। तो चलिए वीडियो को नेक्स्ट की ओर, आगे की ओर बढ़ते हैं।
तो हमारा फर्स्ट टॉपिक है या फिर लॉ ऑफ कॉम्बिनेशन में केमिकल कॉम्बिनेशन में फर्स्ट हमारा जो हम समझेंगे फर्स्ट हमारे टॉपिक को वो है laws of conservation of mass को, ठीक है। किसको समझेंगे? Laws of conservation of conservation of mass को। देखिए इस, इस लॉज में बेसिकली हम समझते हैं कि हम रिलेशन निकालते हैं, laws of conservation of mass में हम रिलेशन निकालते हैं या फिर रिलेशन इस्टेब्लिश करते हैं हम मास ऑफ रिएक्टेंट के बीच और मास ऑफ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के बीच। कहाँ पे? किसी भी केमिकल रिएक्शन में। कहाँ पे? किसी भी केमिकल रिएक्शन में मास ऑफ रिएक्टेंट और मास के प्रोडक्ट के बीच में जो हम लॉ निकालते हैं उसमें हम क्या पढ़ते हैं, उसे हम law of conservation of mass में ही पढ़ते हैं, ठीक है। इस लॉ को ए लेविजियर के द्वारा 1750 में दिया गया था। किसे दिया, किसके द्वारा दिया गया था? ए लेविजियर के द्वारा 1750 में इस लॉ को पोस्टुलेट किया गया था। और इस लॉ में जो बेसिकली समझते हैं, ये इस लॉ एक्चुअल में ये लॉ बताता क्या है, ठीक है। ये लॉ बोलता है कि किसी भी फिजिकल और केमिकल चेंज में, किसी भी फिजिकल और केमिकल चेंज में मास ऑफ प्रोडक्ट हमेशा बराबर होते हैं मास ऑफ रिएक्टेंट्स के, ठीक है। मास ऑफ प्रोडक्ट बराबर होते हैं हमेशा मास ऑफ रिएक्टेंट्स के। और अगर दूसरी तरह से इसको बोले कि मास या फिर matter can not be created and not be destroyed. जैसे एनर्जी के बारे में आप पढ़ते थे कि energy neither be created not be destroyed, similarly mass और matter can neither be created not be destroyed during any physical और केमिकल चेंज, ठीक है, ड्यूरिंग किसी फिजिकल और केमिकल चेंज के समय, ठीक है। इसे एक बात समझिए, कोई एग्जाम्पल को समझिए एक, जैसे कार्बन है और ऑक्सीजन है, ठीक है। ये कार्बन और ऑक्सीजन दो एलिमेंट है, ये मिल के बनाते हैं एक कंपाउंड को सी ओ टू को, ठीक है। अगर इसके रिएक्टेंट की बात करें, मास ऑफ रिएक्टेंट की बात करें तो 12 ग्राम प्लस 32 ग्राम, ये कितना मिलके बनता है, 44 ग्राम। और मास ऑफ प्रोडक्ट के बारे में बात करें, मास ऑफ प्रोडक्ट 44 ग्राम, यानी क्या आपको पता चला यहाँ पे mass of reactant equal to mass है प्रोडक्ट के मास के बराबर है, यानी mass of reactant equal to mass of product के, ठीक है। तो यहाँ से पता चल गया कि law of conservation of mass govern कर रहा है। हो सकता है आपको कोई रिएक्शन दे दिया गो दिया हो, उसमें ऑप्शन में दिया हो कि बताइए इस ये जो रिएक्शन है law of conservation of mass को गवर्न कर रहा है कि नहीं, या फिर उसको फुलफिल कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो आप किस तरह चेक कीजिएगा, मास ऑफ रिएक्टेंट निकालिएगा, फिर मास ऑफ प्रोडक्ट निकालिएगा, दोनों को देखिएगा इक्वल है तो समझिए law of conservation of mass को गवर्न कर रहा है, यानी उसको फॉलो कर रहा है। देखिए यहाँ पे एक नेक्स्ट एग्जाम्पल समझते हैं कि टू एच टू है प्लस ओ टू मिलके क्या बनाता है, two H two O water बना रहा है, ठीक है, टू एच टू ओ बना रहा है। तो इसकी मास की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन का मास वन होता है, एक हाइड्रोजन का मास वन होता है तो दो का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। पहले से यहाँ इसके जो कोफिशिएंट है एच टू के टू लगे हुए हैं तो two into two four gram ये हो गया। ऑक्सीजन के thirty two gram, four gram plus thirty two gram कितना होता है बताइए, थर्टी सिक्स ग्राम होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ऑक्सीजन की बात करें एच टू ओ की, तो एच टू ओ का मास किस तरह निकलेगा, एक हाइड्रोजन है तो वन इंटू वन, सॉरी दो हाइड्रोजन है तो two into one plus oxygen का कितना होता है सिक्सटीन होता है, ये निकालिएगा तो कितना हो जाएगा आपको, ये हो जाएगा आपका एटीन ग्राम। और पहले से दो है तो इसमें दो से गुणा कर देंगे तो ये भी कितना हो जाएगा छत्तीस, सॉरी ये भी कितना हो जाएगा छत्तीस ग्राम हो जाएगा।
छत्तीस ग्राम हो जाएगा। तो यहाँ से क्या पता चला, mass of reactant equal to किसके है, मास ऑफ प्रोडक्ट के है। तो नेक्स्ट अपने लॉ को समझते हैं। देखिए laws of conservation of mass जब दिया गया था उसके जस्ट बाद जब मॉडर्न फिजिक्स की, मॉडर्न फिजिक्स में जब हम पढ़े, जब मॉडर्न फिजिक्स जब आया उस समय या फिर मॉडर्न रिसर्च में हमें पता चला कि देखिए मास को तो क्रिएट नहीं कर सकते हैं या फिर डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं, लेकिन मास को हम एनर्जी में कन्वर्ट जरूर कर सकते हैं। मॉडर्न जो आपका law of conservation of mass in light of modern research में यही बताया जा रहा है कि आप मास को, देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि मास को कन्वर्ट कर सकते हैं आप कहाँ पे, एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए मास क्या होते हैं कि जब भी किसी भी रिएक्शन में मास कन्वर्ट, मास के कुछ लॉसेस, मास में कुछ लॉसेस होते हैं, मास कुछ घटता है और वो क्या होता है उससे एनर्जी फॉर्म होते हैं, ठीक है। ये जब आइंस्टीन ने एक अपने मास एनर्जी रिलेशन में, आइंस्टीन मास एनर्जी रिलेशन में जब वो दिए बताए थे कि मास को एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सकता है, उसके थ्रू एक इक्वेशन दिए थे E equal to M C square. इसी को mass Einstein mass energy relation भी कहा जाता है और यही मास और एनर्जी में क्या होता है रिलेशन बताता है हमें, ठीक है। तो E equal to M C square में बताया था आइंस्टीन ने कि एम है वहाँ उस मास का, उस मास का सब्सटेंस का मास जिस सब्सटेंस को एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं, और सी क्या है velocity of light three into ten to power eight metre per second, और ई क्या होता है यहाँ पे एनर्जी होता है, ठीक है। तो ये आइंस्टीन मास एनर्जी रिलेशन था। देखिए एक बात को समझिए, आप समझिएगा केमिकल रिएक्शन में मास क्यों नहीं लॉस होता है या फिर क्यों नहीं, आपका जो कंजर्वेशन ऑफ मास पढ़े हैं वो किस तरह गवर्न करता है। देखिए केमिकल रिएक्शन में, केमिकल रिएक्शन में जो एनर्जी होते हैं बहुत कम अमाउंट में रिलीज होते हैं या फिर एब्जॉर्ब होते हैं। देखिए अगर एनर्जी बहुत कम अमाउंट में रिलीज और एब्जॉर्ब होंगे, सी तो हमेशा कांस्टेंट होगा यहाँ पे, तो ई क्या होगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम के हो जाएगा, E directly proportional to M यानी energy directly proportional to mass, mass जितना ज़्यादा एब्जॉर्ब होगा एनर्जी उतना ही ज़्यादा निकलेगा, मास जितना ज़्यादा लॉस होगा, ठीक है, उतना ही ज़्यादा एनर्जी का भी लॉस होगा, ठीक है। तो इस बात को समझिए और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो इससे क्या समझते हैं कि, कि अगर हम किसी भी केमिकल रिएक्शन में, किसी भी केमिकल रिएक्शन में एनर्जी जो रिलीज और एब्जॉर्ब बहुत कम अमाउंट में होता है, इसके कारण मास जो होते हैं वो डिक्रीज या फिर इंक्रीज भी बहुत कम अमाउंट में होते हैं। जब डिक्रीज और इंक्रीज बहुत कम अमाउंट में होते हैं तो E equal to M C square जो यहाँ पे कोई, कोई एक नेग्लिजिबल इंपॉर्टेंस को शो करता है, यानी कोई यहाँ पे वैल्यूएबल इंपॉर्टेंस को नहीं देता है, कुछ खास उससे ज़्यादा रिलेशन एक्चुअली ज़्यादा कुछ वैल्यू नहीं आता है। इसी कारण कहा जाता है कि कभी भी केमिकल रिएक्शन में हमेशा एनर्जी मास जो होते हैं, सॉरी मास जो होते हैं वो हमेशा कंजर्व होते हैं। क्या होते हैं, हमेशा मास कंजर्व होते हैं। लेकिन अगर E equal to M C square की बात करें तो ये एक न्यूक्लियर रिएक्शन में खासकर ज़्यादा महत्वपूर्ण अपना भूमिका देता है। देखिए न्यूक्लियर रिएक्शन जब भी होते हैं तो वहाँ पे ज़्यादा अमाउंट में ही एनर्जी जो होते हैं रिलीज या फिर एब्जॉर्ब होते हैं, इससे कारण ज़्यादा अमाउंट में मासेस का घटना या बढ़ना, डिक्रीज और इंक्रीज वहाँ पे देखा जाता है। तो यानी E equal to M C square ज़्यादातर न्यूक्लियर रिएक्शन में ही आपको देखे जाते हैं। इससे कारण केमिकल रिएक्शन में एनर्जी मास ऑफ कंजर्वेशन क्या होते हैं वो वहाँ पे law mass of conservation law valid होते हैं। समझ रहे होंगे बात को, अच्छे से समझ गए होंगे आप।
अगर देखिए आपको लेक्चर थोड़ा लग रहा है फास्ट है तो आप इसको स्लो कर लीजिए, या फिर आपको नॉर्मल लग रहा है तो आप सीधे देख सकते हैं, ठीक है। अगर नेक्स्ट लॉ के बारे में बात करें हम तो लॉज ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन, क्या समझते हैं लॉज ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन को? ये द्वारा, ये फ्रेंच केमिस्ट के द्वारा दिया गया था जिनका नाम था जोसेफ प्रोस्ट। क्या नाम था उनका? जोसेफ प्रोस्ट। इसको याद रखिए, आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंच केमिस्ट थे जोसेफ प्रोस्ट, उनके द्वारा लॉज ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन को दिया गया था। इस लॉज में बेसिकली कहा जाता है, इस लॉज में क्या कहता है, देखिए जोसेफ प्रोस्ट ने कहा था कि किसी भी, अगर आप कंपाउंड के, किसी भी कंपाउंड के सैंपल को आप कहीं से भी अगर लाते हैं, ठीक है, तो कहीं से भी लाते हैं तो वो कहीं से भी लाएँ उसे आप, तो वो हमेशा एक कुछ खास एलिमेंट से ही मिलकर बने होंगे और वो कुछ खास मास के द्वारा, खास कुछ खास प्रोपोर्शन में, उनके मास के कुछ खास प्रोपोर्शन में ही वो बने हुए होंगे। इस लॉ में यही कहा जाता है कि जैसे एक एग्जांपल देके आपको समझाते हैं कि अगर आप एग्जांपल समझिए, अगर आप एच टू ओ को, वाटर को आप अगर रिवर से लाते हैं, सी से लाते हैं, ओशियन से लाते हैं, वेल से लाते हैं, फॉल्स झरने से लाते हैं, आप कहीं से भी लाते हैं, अगर आप देखिएगा कि ये हमेशा कुछ खास एलिमेंट से ही बने होंगे। अगर वाटर आप किसी भी सोर्स दिए हुए किसी भी सोर्स से लाइए, वाटर हमेशा एच टू ओ से ही बने होंगे, उसमें दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन ही होंगे, या फिर वो आप कहीं से भी लाएँ वाटर को, ठीक है। यही इस लॉ में कहा गया था। और दूसरा क्या कहा गया था कि ये जब भी बने होंगे कुछ खास प्रोपोर्शन में, उनके मास के कुछ खास प्रोपोर्शन बनेंगे, यानी हमेशा कुछ मास का जो प्रोपोर्शन होगा वही मास का प्रोपोर्शन हर एक सोर्स में देखा जाएगा। इसे अगर सोर्स की बात करें, अगर वाटर की बात करें तो टू, दो हाइड्रोजन प्रोपोर्शन लेते हैं, प्रोपोर्शन का साइन, और ऑक्सीजन के साथ कितना होगा सिक्सटीन, किसके बराबर हो जाएगा ये वन इस टू एट के प्रोपोर्शन के बराबर हो जाएगा, by mass, by mass one is to eight proportion by mass के बराबर हो जाएगा। तो ये आप किसी भी सोर्स से लाएं, अगर वाटर को रिवर से, सी से, ओशियन से, वेल से, फॉल से, किसी भी सोर्स से आप वाटर को लाएं तो वो हमेशा one is to eight proportion by mass में ही आपको बना हुआ दिखेगा, ठीक है। और वो हमेशा दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन से ही बना हुआ दिखेगा, इस बात को समझिए, ठीक है। इसी, इस लॉ में यही बेसिकली कहा गया था। तो आज तक अभी हम यहीं, अभी तक हम यहीं रखते हैं, यहीं तक अपने लेक्चर को ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में आपको हम LAWS OF CHEMICAL COMBINATION में कुछ और लॉज बचे हुए हैं, जैसे law of multiple proportion, laws of reciprocal proportion, gases, Gay-Lussac law of combining volume, ये बता के ख़त्म करेंगे तीनों लॉ, फिर हम गैसेस लॉ को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, और हमें आपकी सपोर्ट की जरूरत है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलता रहे। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे एक अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।